नमस्कार, मैं हूं दिव्या कोचर और आप देख रहे हैं TV nine Bharatvarsh. Bharat का तीसरा मून मिशन कल दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर लॉन्च होगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी isro इसे लॉन्च करेगा, जो बयालीस दिन का सफर तय करके चांद पर पहुंचने के हमारे सपने को साकार करेगा। मिशन की सफलता अंतरिक्ष के क्षेत्र में नई खोजों का जरिया बनेगी। हमारा देश उन देशों की सूची में शामिल हो जाएगा जो चांद पर सफल लैंडिंग कर चुके हैं। अब तक अमेरिका, रूस और चीन ही ऐसे देश हैं जो ये कारनामा कर चुके हैं। भारत ने दो हज़ार उन्नीस में चंद्रयान टू को लॉन्च किया था। ये सफर पूरा होता तो भारत उसी मिशन के साथ चांद पर सफल सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला विश्व का चौथा देश बन जाता, लेकिन इस वक्त पर लैंडर में खराबी आने की वजह से ऐसा हो न सका। खास बात यह है कि दो हज़ार उन्नीस से लेकर अब तक कोई अन्य देश भी ऐसा नहीं कर सका। दो हज़ार उन्नीस में इजरायल की निजी कंपनी ने ऐसा करने का प्रयास किया था, लेकिन मिशन असफल रहा था। इसके बाद दो हज़ार इक्कीस में यू ए ई का रोवर के साथ लॉन्च किया गया। जापान का मून मिशन भी असफल रहा था। chandrayaan 3 launch होने के बाद अर्थ की कक्षा में एक सौ उन्यासी किलोमीटर का सफर तय करेगा। धरती की कक्षा छोड़ने के बाद ये चांद की तरफ बढ़ेगा। ग्रेविटी को तोड़ते हुए चांद की कक्षा में शामिल होने के बाद प्रोपल्शन मॉड्यूल लैंडर से अलग हो जाएगा। इस प्रक्रिया में बयालीस दिन लगेंगे। isro की ओर से संभावना जताई जा रही है कि chandrayaan 3 का लैंडर तेईस अगस्त को सॉफ्ट लैंडिंग कर सकता है। ये वो दिन होगा जब चांद पर सूर्योदय होगा। धरती के पंद्रह दिन के बराबर होता है चांद पर एक दिन। चांद पर खोज की जिम्मेदारी रोवर की होगी। isro के मुताबिक सॉफ्ट लैंडिंग उस वक्त होगी जब चांद पर सूर्य की रोशनी पड़ रही हो। लैंडर और रोवर चांद पर पूरा एक दिन बिताएंगे। ये धरती के पंद्रह दिनों के बराबर होगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक चांद के दक्षिणी ध्रुव पर उतरने के बाद रोवर लैंडर से अलग होगा और मूव कर जानकारियां जुटाएगा। चंद्रयान टू के मुकाबले chandrayaan 3 की लैंडिंग साइट अलग चुनी गई है। ये बदलाव चंद्रयान टू से ही ली गई चांद की तस्वीरों के बाद किया गया है। chandrayaan 3 चांद पर सॉफ्ट लैंडिंग के बाद उसकी सतह मिनरल्स के साथ साथ कई जानकारियां जुटाएगा। chandrayaan 3 के साथ जो लैंडर और रोवर भेजे गए हैं उनमें पिछली बार की तरह ही छह पेलोड लगाए गए हैं। सामान्य तौर पर समझे तो पेलोड एक तरह से डेटा ट्रांसमिशन यूनिट की तरह काम करता है। chandrayaan 3 के लैंडर में चार पेलोड लगे हैं जो चांद पर आने वाले भूकंपों, सतह की थर्मल प्रॉपर्टी, प्लाज्मा और धरती से चांद की एक्यूरेट दूरी का पता लगाएगा।
दूसरी तरफ रोवर में दो पेलोड हैं जो चांद की सतह पर पहुंचकर मिट्टी में केमिकल और मिनरल कंपोजिशन का पता लगाकर ये जानकारी जुटाएंगे कि चांद की मिट्टी और चट्टानों में कौन से खनिज हैं। इसका तीसरा हिस्सा प्रोपल्शन मॉड्यूल है जो अगले छह माह तक चांद की कक्षा में रहेगा और एक छोटे ग्रह की तरह चक्कर काटता रहेगा। chandrayaan 3 अपने पिछले मिशन से काफी अलग है। एक साक्षात्कार में isro चीफ s somnath ने खुद ये कहा था। उन्होंने कहा था कि chandrayaan 3 मिशन को हमने पिछली गलतियों से सबक लेते हुए तैयार किया है। हमारा फोकस इस पर था कि पिछली बार हम कहां गलत थे और उसे कैसे ठीक किया जा सकता है। चंद्रयान टू में ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर तीन कंपोनेंट थे, जबकि chandrayaan 3 में ऑर्बिटर की जगह प्रोपल्शन मॉड्यूल को शामिल किया गया है। चंद्रयान टू का कुल वजन तीन हज़ार आठ सौ पचास किलोग्राम था, जबकि chandrayaan 3 का कुल वजन तीन हज़ार नौ सौ किलोग्राम है। चंद्रयान टू मिशन एक से सात साल तक के लिए प्लान किया गया है, जबकि chandrayaan 3 मिशन की लाइफ तीन से छह माह है। चंद्रयान टू ने चांद तक पहुंचने के लिए अड़तालीस दिन का समय लिया था, जबकि chandrayaan 3 बयालीस दिन में ऐसा कर सकता है। बहरहाल, आपको हमारी खबर कैसी लगी कमेंट सेक्शन पर जरूर बताएं। देश और विदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए tv nine Bharatvarsh.